Hello friends, welcome back to my channel Nishi evergreen topics. Friends, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे बच्चों की पोटी के बलगम के बारे में। अगर आपके बच्चे को दस्त लगे हुए हैं और उसके साथ मलगम, म्यूकस, बलगम जैसा, कफ जैसा कुछ आ रहा है तो आप समझ जाइए कि आपके बच्चे की पोटी में वो सॉरी आपके बच्चे को इन्फेक्शन हो गया है आंतों में। तो फ्रेंड्स, जब बच्चे को लंबे समय तक दस्त लगे रहते हैं और उसके साथ म्यूकस आने लगता है तो ये इन्फेक्शन के कारण होते हैं। अब इस इन्फेक्शन को कैसे सही किया जाए ये सब आपको मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आपको पहले बता देती हूँ, मैं उस टॉपिक पर ही वीडियो बनाती हूँ जिसका सॉल्यूशन मुझे मिल जाता है और मैं अपने घर में अप्लाई कर लेती हूँ। उसी के बाद मैं उस चीज़ पर या उस विषय पर वीडियो बनाती हूँ। तो मेरे बच्चों को भी म्यूकस की प्रॉब्लम हुई थी लूज मोशन के साथ, और उसके लिए हमने क्या उपाय किया वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। आप लास्ट तक ज़रूर बने रहिए इस वीडियो में। जब बच्चों की पोटी में दस्त के साथ म्यूकस आता है तो बच्चों के पेट में इन्फेक्शन होता है, ये आंतों में इन्फेक्शन हो जाता है, इसीलिए ये म्यूकस आने लगता है। जब लंबे समय तक दस्त रहते हैं तब म्यूकस आने लगता है। तो ये कफ म्यूकस जो आता है इसके लिए, इसे सही करने के लिए क्या उपाय किया जाए, क्योंकि अगर हम इसको जल्दी से जल्द सही नहीं करेंगे तो बच्चे को काफ़ी कमज़ोरी हो सकती है और बच्चा काफ़ी कमज़ोर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप जैसे कि वीडियो में देख रहे होंगे, रिनीफोल जेड ड्राई सिरप है ये ये बहुत ही अच्छी सिरप है। ये दस्त जो लूज मोशन होते हैं और लूज मोशन में म्यूकस आता है, पोटी में म्यूकस आता है, इन्फेक्शन होता है बच्चे के पेट में, ये सभी को सही करती है। जो बच्चे के पेट में नेगेटिव बैक्टीरिया हैं उनको ख़त्म करके पॉजिटिव वाले बैक्टीरिया को ये बनाती है और बच्चा जल्दी से इसे लेने से स्वस्थ हो जाता है। आप खुद देखकर देखिएगा कि आप देखेंगे बच्चे को एक दिन या दो दिन की खुराक देने में ही नाइन्टी परसेंट आराम मिल जाएगा। अच्छा, इस सिरप को आपको कैसे देना है, वन ईयर बेबी जो होता है, एक साल से ऊपर के बेबी को आपको देना है एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम। फ्रेंड्स, लेकिन मैं आपको ये बता देती हूँ सबसे पहले कि जब भी आप ये सिरप अपने बच्चे को देना चाहें उससे पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सजेशन ले, कंसल्ट करें कि आप अपने बच्चे को इस सिरप को दे सकते हैं या नहीं, क्योंकि कभी-कभी मेडिकल जो दवाइयाँ या कोई भी चीज़ होती है वो बच्चे को रिएक्शन कर सकती है। तो आप सबसे पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें कि आप इसको दे दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, उसके बाद ही इस रिनीफोल जेड ड्राई सिरप का यूज करें। तो जो रिनीफोल रिनीफोल जेड ड्राई सिरप जो होती है ये सूखी पाउडर इसमें अंदर आता है और हमें पानी को उबालकर उसे ठंडा कर कर पानी में मिक्स कर इसके अंदर डालकर मिक्स करना होता है। जो बोतल का ढक्कन है उससे नीचे एक लाइन चारों तरफ राउंड राउंड में बनी होती है सर्कल में, उसी तक उसको पानी को हमें भरना होता है और उसे अच्छे से बोतल को सेक कर कर तब बच्चे को सुबह शाम देनी होती है। ये बहुत ही अच्छी सिरप है। अगर आपको फ़ायदा लगेगा और आपको अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछिए कि आप अपने बच्चे को इसको दे सकते हैं या नहीं।